Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक कुछ इस तरह से है कि लोग आपके पीठ पीछे vaar kyon karte hain, क्या वजह है और क्यों करते हैं वो पीठ के पीछे आपके vaar, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और वीडियो में जाने से पहले आपको एक पर्सनल सजेशन आपके लिए दूंगी, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जो भी मुझे चीज़ें लेसन्स मिलते हैं वो लोगों को भी बताऊं, ताकि आपके जीवन में जो कुछ भी प्रॉब्लम है वो आए ना, है ना। आप पहले से सचेत हो जाओ और अवेयर हो जाओ। कई बार हमारा दिमाग इस कहते हैं ना कि एक ये जो हमारा जो भागदौड़ भ-, भरा जीवन है, इसमें हम कुछ चीज़ों पर ध्यान नहीं दे पाते, क्योंकि हमारा जो अब फोकस है वो पूरा का पूरा जो है मनी अर्न करने में है। इधर भागम भाग मीन्स खर्चे और ज़रूरतें इतनी है कि इंसान को अच्छे से किसी चीज़ पर फोकस नहीं कर पाता। तो वो क्या चीज़ है जिस पर आपको फोकस करना चाहिए? मैं आपको एक पर्सनल जो कि मैंने आज लेसन लिया है उस लेसन से आपको एक लेसन देना चाहूँगी कि जब भी आप फ़ोन पे का यूज़ करें, एटीएम का यूज़ करें, तो उस खाते में आप कम से कम पैसा रखें। और मैं भी यही सेम करती हूँ, जिस खाते से मेरा एटीएम चलता है, जिस खाते से मेरा फ़ोन पे चलता है या पेटीएम चलता है, उसमें मैं इतना मनी रखता हूँ बस जितना मुझे खर्चा करना है, ज़्यादा नहीं उसमें पैसा रखना है। और ज़रूरी नहीं है कि जितने आपके खाते हैं वो सब आप उसमें आप एटीएम यूज़ करें, उसमें आप सब में फ़ोन पे यूज़ करें, नहीं। एक एक अकाउंट चुने आप जिसमें आप कम पैसा रखें, इतना रखें कि कभी आपको कुछ लॉस भी हो जाए तो कोई दिक्कत ना हो। उसी से आप फ़ोन पे चलाएं और उसी से आप, ए, जो है एटीएम कार्ड चलाएं। और जब भी आपको लगे तो आप उसमें जो है अपना पैसा जब लगे, जब थोड़ा-थोड़ा खर्च करना आप उसको जमा कर दें। इस तरह से आप करें, क्योंकि मैं आपको बताऊं, मेरा कुछ इसी तरह का कुछ लॉस हो गया है, वो भी बच्चे की, ए, जो मेरी बेटी है उसकी गलती की वजह से कुछ लॉस हुआ है। इसलिए आपको सचेत करना चाहती हूँ, अवेयर करना चाहती हूँ। ध्यान रहे, जिससे एटीएम फ़ोन पे आप चलाते हैं उस, उस खाते में आप कम पैसा रखें और अपने खातों की जानकारी आप किसी को भी ना दें, अपनी डेट ऑफ बर्थ किसी को ना बताएं, अपना आधार नंबर किसी को, फ़ोन पर किसी को अपनी पर्सनल कोई जानकारी नहीं देनी है। तो ये चीज़ आपको अवेयर रहना है। ये आजकल जो है ऑनलाइन फ्रॉड बहुत चल गया है, तो आप सचेत रहें। और जब कभी भी आपके साथ ऐसा कुछ हो जाता है तो आप तुरंत जो है कंप्लेंट ज़रूर करें, ताकि आपका जो रिकवर अगर पैसा हो सकता है तो हो जाए। और अगर हम जिस समय हमारा पैसा निकला है उसी समय हम कंप्लेंट करते हैं तो वो जो अकाउंट होता है जहाँ से पैसा रिसीव किया गया है, जिसने भी गलत तरीक़ों से लिया है या निकाला है, तो वो जो अकाउंट है वो सीज हो सीज हो जाता है, फ्रोज बोलते हैं, क्या बोलते हैं, फ्रोज़न हो जाता है। तो आप फ्रीज़ कह सकते हैं, फ्रीज़ हो जाता है वो अकाउंट। तो आप इस तरह से करें और सचेत रहें हमेशा। ऑनलाइन जब भी पेमेंट करें, किसी भी लिंक पर, जो भी लिंक आती है ना ब्लू कलर की, आप किसी भी लिंक पर मैसेज में जो आती है उस पर आपको क्लिक नहीं करना है, ध्यान रहे इस बात का। चाहे कोई आपको कहे कि इसमें आप क्लिक करके पता लगाएं, कोई भी ऐप डाउनलोड करने से पहले भी आप दस बार सोचें, क्योंकि इस तरह के ऐप भी बन गए बन गए हैं जिसकी जिसके थ्रू आपकी पूरी जानकारी आपके मोबाइल की वहाँ तक ट्रांसफ़र हो जाएगी उस ऐप के ज़रिए। तो आप बहुत ध्यान रखें, ऑनलाइन ऐप जो भी आप डाउनलोड कर रहे हैं बहुत सोच समझ के डाउनलोड करें, किसी भी लिंक पर आपको क्लिक नहीं करना है और बहुत अपनी पर्सनल जानकारी आप किसी को ना दें, है ना। किस नंबर से आपका फ़ोन पे चलता है ये भी कोशिश करें कि आप बिल्कुल ना दें। जहाँ ज़रूरी अर्जेंट लगे हाँ कि देना है तो दे सकते हैं, जहाँ आपको ऑथेंटिक लगे, है ना। तो इस तरह से थोड़ा सावधान रहिए और माता रानी आपके सारे कष्टों को दूर करे, माता रानी आपको हर खुशी दे, सुख समृद्धि दे। इसी कामना के साथ हम हमारी रीडिंग को आगे लेकर जाते हैं। और हमारी जो रीडिंग है उसका टॉपिक आपने देख ही लिया है। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें। जिस भी टॉपिक पे आप रीडिंग चाहते हैं उसके लिए आप कमेंट ज़रूर करें। तो जिसने भी वो लोग कौन हैं, सॉरी, लोग आपको क्यों पीठ के पीछे वार करते हैं, आपकी पीठ के पीछे लोग आपको क्यों वार करते हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। लोग आपकी पीठ के पीछे क्यों वार करते हैं, कौन लोग हैं जो आपकी पीठ के पीछे वार करते हैं और क्यों करते हैं ऐसा, वो लोग क्यों करते हैं ऐसा, लोग क्यों करते हैं, लोग आपकी पीठ के पीछे वार आपको क्यों करते हैं, लोग आपकी पीठ के पीछे आपको वार क्यों करते हैं। And bottom of the deck knight of cups. तो यहाँ पर जो कार्ड आया है वो आया eight of wands, seven of wands, strength का card, knight of wands, death, page of wands, four of pentacles, four of cups, nine of cups. देखिए आपकी जो लाइफ में आप किस चीज़ को फेस कर रहे हैं, आपकी लाइफ में जो है स्टेबिलिटी नहीं है, है ना, और एबंडेंस नहीं है, किसी भी चीज़ को लेकर स्टेबिलिटी नहीं है। आपका जो जीवन है बहुत उतार चढ़ाव के साथ बीता है और एबंडेंस नहीं है। एबंडेंस से मीन्स ज़रूरी नहीं है कि पैसा ही एबंडेंस कहलाता है, हर तरह का सुख सुविधा, रिलेशनशिप अच्छी चलना, जीवन में पैसे की कमी ना होना, ये भी एक प्रकार का जो है एबंडेंस ही है। अब हम देखते हैं कि लोग आपके पीठ के पीछे लोग आपको वार क्यों करते हैं, क्या कारण है उसका। तो चेंज, देखिए ये सेम कार्ड और ये भी same card, change, success, stress, thunderbolt, exhaustion, दो कार्ड निकल के आ रहे हैं, और abundance. And bottom of the deck participation.
देखिए, आपका जो नेचर है ये ऐसा है कि आप पूरा योगदान देते हैं अपनी तरफ से हर चीज़ में। मीन्स आप लोगों को सपोर्ट करते हैं, आप लोगों का ध्यान रखते हैं, आप अपने लव्ड वंस, अपने आसपास के लोगों सभी को सपोर्ट करते हैं, सभी को बराबर एक योगदान देते हुए चलते हैं। अगर दोस्ती है तो बराबर का योगदान देना, इस तरह का। तो बात करते हैं आपकी राशि की, तो यहाँ पर राशि जो है वृश्चिक राशि है, मीन राशि है, सिंह राशि है और वॉन्ड्स की एनर्जी बहुत है। मीन्स फायर एनर्जी यहाँ पर बहुत निकल कर आई है। मीन्स एरीज, लियो और सेज आपकी राशि हो सकती है। आपका बर्थ मंथ अगस्त हो सकता है, अप्रैल हो सकता है, जुलाई हो सकता है, सितंबर हो सकता है। ये आपके बर्थ मंथ हो सकते हैं। अक्टूबर आपका बर्थ मंथ हो सकता है। तो बात करते हैं कि लोग आपको क्यों पीठ के पीछे वार करते हैं। यहाँ पर लोग आपको स्ट्रेस देने के लिए, ताकि आप हमेशा उस स्ट्रेस में रहें, आप परेशान रहें, आप हमेशा अंदर से दुखी रहें। आपको दिमाग, आपके दिमाग पे कोई चीज़ देना, मीन्स कोई स्ट्रेस देना, तो क्यों देते हैं, किस तरह से देते हैं? तो ये लोग जो है आपके बारे में झूठा झूठा बोलकर जो है आपके पीठ के पीछे वार करते हैं, आपकी चुगली करते हैं, आपकी बदनामी करते हैं, आपके लिए गलत बोलते हैं। जैसे आप हैं वैसा आपके लिए ना बोलकर दूसरा, दूसरे तरीके से आपके बारे में बोलना, मीन्स आपके लिए गलत गलत बातें करना, आपकी चुगली कर देना कहीं पर, आपको बदनाम कर देना किसी चीज़ में, या आप पर कुछ चीज़ों का ब्लेम कर देना। इस तरह से जो है लोग आपको बदनाम करते हैं। साथ साथ मीन्स कहने का मतलब ये आपके पीठ के पीछे ये लोग आपको वार करते हैं। लोग अपने स्वार्थ को साधने के लिए, अपनी इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए, अपना काम निकालने के लिए लोग आपके पीठ के पीछे वार करते हैं। मीन्स उनका काम बनना चाहिए, भले ही किसी का कुछ भी ख़त्म हो जाए, किसी का कुछ भी ख़राब हो जाए, अपना इनको उल्लू सीधा करना है कैसे भी बस। और अपनी सक्सेस के लिए, अपनी प्रोग्रेस के लिए, अपनी ग्रोथ के लिए, अपनी प्रोस्पेरिटी के लिए, एबंडेंस के लिए ये लोग जो है दूसरों की पीठ पे वार करते हैं।
मीन्स हमारा अच्छा हो जाए, दूसरों का खराब हो जाए, हमारा अच्छा होना चाहिए, बाकी किसी का कुछ भी खराब हो जाए, ये सोच के लोग जो हैं आपकी पीठ के पीछे वार कर देते हैं। ये जो है अपनी इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए, साथ-साथ सक्सेस पाने के लिए, नेम पाने के लिए, फेम पाने के लिए, अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी में है तो दूसरी पार्टी को बदनाम करना, दूसरी पार्टी के बारे में गलत गलत बोल देना, इस तरह से पीठ पीछे ये लोग वार करते हैं। मीन्स अपने को आगे बढ़ाने के लिए, अपने को ऊंचा उठाने के लिए लोग दूसरों के पीठ के पीछे वार करते हैं। कुछ लोगों के लिए ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि इनके दिल और दिमाग में सिर्फ और सिर्फ पैसा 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 चलता है और इस पैसे के कारण, इस लोभ के कारण, जो इनकी पैसे की जो का जो लालच है, जो लोभ है, उसके कारण भी ये लोग दूसरों के पीठ के पीछे वार करते हैं। मीन्स अपने आप अपना भला करना, दूसरों का बुरा करना, चाहे किसी का कुछ भी बिगड़ जाए, किसी का कितना ही नुकसान हो जाए, बट इनको तो अपना प्रॉफिट करना है, इनको अपना लाभ करना है, इनको अपना फ़ायदा देखना है, तो ये किसी के भी पीठ के पीछे वार कर देंगे। अगर वर्क प्लेस पे हैं तो लोग अपने आप को बॉस की नज़रों में चढ़ाने के लिए जो है दूसरों के आइडियाज़, दूसरों के इनोवेशन को कॉपी करते हैं और बॉस के सामने पेश कर देते हैं कि ये हमने, ये हमने आइडिया आपको बताया है, ये हमने इस आइडिया से हमारी कंपनी की प्रोग्रेस की है, हमने इस आइडिया से, हमने इस इनोवेशन से जो कंपनी को आगे बढ़ाने में योगदान दिया है। ऐसे करके लोग जो है आपकी पीठ के पीछे वार करते हैं। मीन्स आपकी आइडियाज़ को चोरी करना, आपकी इनोवेशन को चोरी करके बॉस के आगे खुद को बहुत अच्छा साबित कर देते हैं। यहाँ पर आपके बारे में झूठी झूठी अफवाह फैला देना, आप ऐसे हो नहीं, बट रिश्तेदारों में आपके बारे में फैला देना कि ये तो ऐसा है, ये तो वैसा है, बट एक्चुअली में आप ऐसे नहीं हो, आप बहुत अच्छे इंसान हो, लेकिन आपको बदनाम कर दिया जाता है किसी चीज़ में और आपकी बदनामी कर दी जाती है अपने आप को अच्छा साबित करने के लिए सबकी नज़रों में। तो इस तरह से ये लोग करते हैं आपकी पीठ के पीछे वार, आपकी चुगली कर देना। सपोज, सपोज आपका कोई फ्रेंड सर्कल है और उसमें आपका किसी पर्सन से जो है झगड़ा हो गया या हो सकता है कुछ बहस हो गई है, है ना, तो जो दूसरे जो आपके फ्रेंड्स हैं वो आपके बारे में भले वो बात आपने नहीं की हो, उस पर्सन को जाके चुगली कर देंगे कि इसने ऐसा किया उसके साथ, ये तुम्हारे बारे में ऐसा बोल रहा था। तो क्या होता है कि पैचअप कराने की जगह रिश्तों में और बिगाड़ कर देना, इस तरह का काम जो है कुछ लोगों के लिए फ्रेंड सर्कल में, कुछ लोगों के लिए रिश्तेदार कर रहे हैं ये काम। मीन्स अगर किसी के रिलेशन के बीच, सपोज किसी भाई बहन या बहनों बहनों में या किसी भी रिश्तों में अगर आपके मन मुटाव चल रहा है तो ये लोग जो हैं उसमें और आग में घी का काम करते हैं, ना कि उस आग को बुझाना बल्कि बर, बल्कि उस आग को ये लोग और भड़काने का काम करते हैं। कैसे? चुगली लगा के, दो की चार बातें कर करके, अगर आपने वो कहा भी नहीं होगा, उस बात को चार बातें और उस बात में ऐड करके उस पर्सन को बोलते हैं कि ये पर्सन आपके बारे में ऐसा बोल रहा है, तो वो सामने वाला जो पैचअप करना चाहिए तो वो और भड़क जाता है, लड़ाई और जो है तीव्र आग पकड़ लेती है, क्योंकि ये लोग जो हैं आग में घी डाल रहे हैं। तो क्या होता है, ऐसा करते हैं तो इनकी लाइफ में जो जैसा बोएगा वैसा फल उसको मिलेगा, जैसा हम बोएंगे वैसा ही काटेंगे। तो अगर हम अच्छा किसी के साथ करेंगे तो हमको अच्छा मिलेगा, बुरा करेंगे तो बुरा ही मिलना है, वापस लौट के आना है। और इन लोगों के जो उसूल होते हैं ना, कोई उसूल नहीं होते इनके, कोई प्रिंसिपल नहीं होते। ये जहाँ अपना फ़ायदा देखते हैं वहीं इनके नए उसूल बन जाते हैं। ये लोग जो होते हैं वो बिन थाली के बैंगन होते, कहीं भी लुढ़कना, जहाँ ढाल वहीं लुढ़क जाते हैं। तो ये जो है आपके पीठ पीछे इस तरह से vaar karte हैं अपने फ़ायदों के लिए। यहाँ पर कुछ लोगों के लिए ऐसा भी दिखाई दे रहे हैं, अगर आप जॉब कर रहे हैं और आपका कोई हेड है तो अपने फ़ायदे के लिए वो समय-समय पर नियमों में संशोधन कर देते हैं। जहाँ उन्होंने फ़ायदा देखा वहीं नियमों में संशोधन कर देना, मीन्स बदलाव ले आना अपने फ़ायदे के लिए। तो यहाँ पर लोग आपको इस तरह से चीट करते हैं।
तो यहाँ पर चेंज का कार्ड आया है जो कि ये बता रहा है कि सॉरी ये कार्ड तो अलग है, ये डेथ का है, सॉरी मुझे लगा था ये टेन नंबर है। तो यहाँ पर अपने जीवन में चेंज लाने के लिए ऐसा करते हैं। साथ साथ ये जो कार्ड है वो कर्मा का भी कार्ड है। टेन नंबर का अगर हम कार्ड टैरो में देखें तो व्हील ऑफ फॉर्च्यून का कार्ड है। ये व्हील है, ये घूम रहा है, ये गोल गोल घूमता है। जो हमने दिया वो वापस लौट कर आ गया, जो हमने दिया वो वापस लौट कर आ गया। तो ये कर्मा है। अगर आप अच्छे कर्म करोगे तो कई गुना उसका फल आपको मिलेगा। अगर आप किसी के लिए बुरा करोगे, किसी के लिए गड्ढा खोदोगे तो एक दिन उस गड्ढे में आप भी गिरोगे। वो वाली कहावत है ना कि बोया पेड़ बबूल का तो, तो आम कहाँ से हो, वो वाली बात है। तो कर्म अच्छे कीजिए अपना हित करने के लिए, अपना भला करने के लिए। ऐसा नहीं कि हमने किसी का जो है बुरा कर दिया, हम अपना अच्छा करें, लेकिन ऐसे करें कि किसी का कोई नुकसान ना हो, किसी का कोई अहित ना हो। मन, कर्म और वचन से हमें दूसरों का भला ही करना चाहिए, दूसरों का अच्छा ही करना चाहिए। हमें किसी के लिए ऐसे शब्द नहीं बोलने चाहिए कि किसी के दिल और दिमाग में हर्ट कर जाए, किसी का मन दुखी हो जाए हमारी बातों से। तो चुगली जो करते हैं तो वो भी गलत बात है कि आप किसी की ज़बरदस्ती चुगली किए जा रहे हो, आप किसी के वो ज़बरदस्ती बदनाम किए जा रहे हो, सामने वाला ऐसा है नहीं, आपने उसके बारे में गलत अफवाह फैला दी। तो क्या होता है जब उस इंसान को पता लगता है कि इसने मेरे बारे में ऐसा अ, मुझे बदनाम किया, मेरे बारे में ऐसी गलत गलत बातें फैलाई हैं, तो क्या होता है उस इंसान के मन से नेगेटिव वाइब्स निकलती हैं। और जब नेगेटिव वाइब्स निकलती हैं तो जो नेगेटिव वाइब्स निकलती हैं तो वो क्या करती हैं, ये नेगेटिव वाइब्स जिसने उसके बारे में गलत बोला होता है उसके पास ही जाती हैं। और यही इसी को कर्मा बोलते हैं जो इनको भोगना पड़ता है। इसलिए जो भी काम करें आप, किसी के लिए कुछ भी बोलें तो बहुत सोच समझ के, कहीं आप अपना कर्मा तो खराब नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये लोग इस तरह से आपकी पीठ के पीछे वार करते हैं। तो ये थी रीडिंग। आई होप ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri Shivaya नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।